बहुत अच्छा लग रहा है, गर्व महसूस हो रहा है कि मेरा बेटा का सिलेक्शन आईपीएल में हो गया है।
पाँच बजे उठ करके साढ़े पाँच से साढ़े छः ये खेल लेता था और उसके बाद मुंह कान धो करके सब फ्रेश व्रेश करके फिर स्कूल।
नमस्कार व्यूवर्स, मैं आयुष्मान कृष्ण mashal news के इस वीडियो में करता हूं आप सबका स्वागत। अभी हम मौजूद है kumar kushagra जी के घर जी के घर पे। उनके पिताजी से जानेंगे कि उन्हें कैसा लग रहा है, उन्होंने बचपन से क्या किया, क्योंकि ऐसे एक दिन में कोई नहीं बनता है, बहुत साल की मेहनत थी। तो चलिए उनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार सर, सबसे पहले हमारे mashal news के इस वीडियो में आपका स्वागत है और सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप kumar kushagra जी के आप पिता जो 19 साल के वर्ष में इतने बड़ा उपलब्धि हासिल किया है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो
हम्म हम्म। Thank you, thank you, thank you.
तो आप पहले अपने, जैसे कि आप एक कमिश-, कमर्शियल असिस्टेंट कमिश्नर थे G S C, S G S T में, डिप्टी कमिश्नर थे, तो उसमें से आप रिटायर किए अभी।
हाँ हाँ, डिप्टी कमिश्नर। हाँ,
तो कैसा था जब बचपन, कैसा इनका भी था? आप जैसे आप अभी बातचीत में पता चला कि आप किताब बहुत ज़्यादा ही पढ़ते थे, क्रिकेट मतलब जितना किताब होगा अगर इन पूरे विश्व में ये सबका नॉलेज रखते हैं, तो हम कह सकते हैं कि आपका नॉलेज जो है अगर खेल में उतना नहीं, लेकिन ऐसे जो हो रुचि करके था क्रिकेट में बहुत ही था बचपन से पहले से। तो आप कैसे उन बताएं उनको, आपका सपना उन्होंने पूरा किया, तो पूरा पूरा अच्छा से बताइए बचपन से लेके अभी तक कैसा कैसा लगा बचपन उन्होंने कैसे आपने बताया। जैसे कि आप बातचीत में पता चला कि अभी अगर आप खेलना चाहे तो एक समय के बाद जकड़ जाता है, हाथ नहीं उठ पाता है, तो आपने बचपन से कैसे उनको बताया, कैसे क्रिकेट के बारे में बताया, कैसे उनको रुचि जगाई, सब कुछ बताइए।
किताब अ, मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी, बहुत सारे टेक्निक किए उसमें लिए। वो बुलमर के किताब में भी हम मैंने देखा, उसमें एज के बारे में लिखा हुआ था कि what should be the proper age, मैंने प्रॉपर एज बच्चा को खेलने के लिए, शुरुआत करने के लिए क्या होना चाहिए, उसमें क्लियरली मेंशन है कि छः से सात साल के उम्र से आदमी अगर स्टार्ट करे तो मंजिल हासिल की जा सकती है। इसके बाद अगर लोग करेगा तो माने कि इसके लिए बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर लेना पड़ेगा, बहुत सारा परिश्रम करना पड़ेगा, वो संभव नहीं हो पाएगा। तो एज हम अपने बेटे के लिए हम बोलते हैं, हम उस चीज़ को पढ़े, उसके बाद हम उसी उम्र से उसको हम क्रिकेट सिखाना शुरू किए, छः सात साल के उम्र से सिखाना शुरू किया और जितना भी टेक्निक था वो सब टेक्निक हम बचपन में ही उसको अप्लाई सिखा दिए थे। अगर उसका वीडियो बच्चा का अगर हम अगर आप लीजिएगा, बच्चा का भी हमारा ये है इंटरव्यू है, बच्चा में छः सात साल का था तब, उसमें खुद जो है सो बताएगा कि वो किस बॉल को किस तरह वो खेलता था। क्यों? क्योंकि वो टेक्निक उस वक्त हम उसको पूरा सिखा दिए थे, टेक्निक हम उसको सिखा दिए थे, टोटल टेक्निक कैसे कैसे क्या होता है नहीं होता है, उस पर हम बोले तुम प्रैक्टिस करो उस पर।
हम्म,
हाँ, कोच अगर आ, आ, कोच की अगर कोई बात किया जाए तो कोच यहाँ पर jamshedpur में मेरे हिसाब से है कि नहीं, किसी को अच्छा लगे चाहे बुरा लगे, हमको नहीं लगता है कि कोई यहाँ ऐसा कोच है जो कि किसी भी बच्चे को जो सो इंडिया टीम तक पहुँचा सकता है।
जी जी जी।
क्योंकि लोग पढ़े तब तो किताब पढ़े, ज्ञान ले कि हाँ कितना क्या टेक्निक है, नहीं है, वो है।
सही राइट।
अगर वो पढ़ लेता है तो अच्छा कोच बन सकता है। जैसे कि आप दिल्ली जाइए, बॉम्बे जाइए, एक्सपर्ट कोचेस जो होता है जो लोग सिखाता है कि हाँ ये टेक्निक है, ये है, वो है। यहाँ तो यहाँ भीड़ भड़का है जो सो है ना, अपना चल रहा है, बच्चा का लाइफ बर्बाद हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है।
जी।
इसके केस में हम समय नहीं बर्बाद होना चाहते देखते थे।
पहली उपलब्धि जब कब लगा ऐसा कि खेल।
हाँ, तो हम जो है सो इसको बचपन से ही टेक्निक पर ध्यान दिया और टेक्निक करता गया। फोर्टीन में भी डिस्ट्रिक्ट खेला, सिक्सटीन में भी पूरा जो है सो अच्छा किया। अच्छा ही किया नहीं, वो मैं नेशनल क्रिकेट एकेडमी हमेशा इसको हर एक साल बुलाता था उसको, तीन साल चार साल लगातार वहाँ कोचिंग के लिए बुलाया बुलाया।
जी।
उसके बाद जो है सो अपना वहाँ ट्रेनिंग किया, बहुत चीज़ किया, फिर अपना चलाया। उसके बाद फिर यहाँ का जब खेलना शुरू किया, नाइनटीन के लिए जब खेलना शुरू किया तो वो क्या क्या पंद्रह चौदह साल के उम्र में इंडिया का बिनू बिनू मांकड़ ट्रॉफी एक होता है अंडर नाइनटीन के लिए, इंडिया में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला यही था at the age of fourteen, है ना।
जी जी जी। जी।
अंडर नाइनटीन में फोर्टीन के एज में इंडिया में सबसे ज़्यादा रन जो सो बनाया। के आधार पर इसका वर्ल्ड कप में सिलेक्शन हो गया।
जी।
पंद्रह साल के आयु में ये अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेल लिया। और जैसे ही खेला उसके बाद जो है सो इसका रणजी में सिलेक्शन हो गया। और रणजी में जब सिलेक्शन हुआ उसके बाद जो है सो ईडन गार्डन में दो सौ छियासठ रन मार करके ये जो है सो जावेद मियांदाद का रिकॉर्ड तोड़ दिया। यही सब इसका उपलब्धि है।
अभी हाल ही में उन्होंने विजय हज़ारा ट्रॉफी में भी थर्टी सेवन बॉल में सिक्सटी सेवन रन का उपलब्धि पास की थी। अभी इनके शिक्षा के बारे में आपका कहाँ से इन्होंने स्कूलिंग किया, इसके बारे में?
स्कूलिंग तो यहीं से लोयला स्कूल jamshedpur से अपना वो सब चीज़ पढ़ाई लिखाई किया। उसके बाद कॉलेज के लिए ये अभी यहीं कोल्हान यूनिवर्सिटी में इसका पढ़ाई चल रहा है, बीए में पढ़ रहा है सेकेंड ईयर में।
अच्छा, अभी इनकी पढ़ाई वहाँ चल रही है।
हाँ, अभी वहाँ चल रही है पढ़ाई।
जी। अब इससे बातचीत करते हैं। ऑक्शन अभी दुबई में चल रहा है आईपीएल का, सब अभी सबकी नज़र है। आपका कैसा नज़र था? आपको पता चल गया होगा कि अभी बिकने का चांस है जब भी ये जब शुरू, शुरू सुबह से आप देख रहे होंगे, तो आपका घर में कैसा माहौल था जब उनका नाम रिलीज हुआ था, कैसा लगा, और मोहल्ले में कैसा लगा आपको जब पता चला लोगों को कि हमारे घर के बगल वाला लड़का ही आईपीएल में इतना अच्छा मुकाम हासिल करके आया है?
लोग तो आसपास के लोग तो बहुत खुश थे, है ना, बहुत लोग इंटरेस्टेड रहते हैं, ऑक्शन लोग बहुत लोग देख रहा था, है ना। उसी समय आकर के बोले कि भाई आपका लड़का तो जो सो बहुत अच्छा माने ये ये करके माने ये किया है, बहुत बहुत बधाई देने के लिए सब चला आया था।
जी।
तो खुशी बहुत है क्योंकि उसका जो परिश्रम था एक रंग रंग लाया उसका परिश्रम।
जी।
और इसके साथ में सबसे बड़ी चीज़, सबसे बड़ा चीज़ था कि अपने के साथ वो हमेशा सच करता था, सच बोलता था और हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखता था, सोच पॉजिटिव। नहीं होगा का कहीं कोई सवाल नहीं था उसके लाइफ में। पंद्रह साल में वर्ल्ड कप हम नहीं खेलेंगे, विश्व रिकॉर्ड तोड़ देंगे, उसके अथी में नहीं था। अब पंद्रह साल की उम्र में वर्ल्ड कप खेल लिया, तो पॉजिटिव थिंकिंग उसका था। ड्यू टू पॉजिटिव थिंकिंग यहाँ तक पहुँच पाया है।
जी। बहुत अच्छा। आप जैसे आ, आप भी अगर आपका भी कुछ सपना है तो आप ऐसा मत सोचिए कि हमेशा पॉजिटिव रहना आप सीखिए, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। 19 साल में इतना बड़ा उपलब्धि करना ऐसा नहीं है कि एक दो साल का परिश्रम हुआ और आप बन गए, ऐसा नहीं है। आपको शुरुआत से बैलेंस करना होगा। ये खेल कूद और शिक्षा को कैसे बैलेंस करके चलते थे? आजकल के बहुत लोग जो युवा रहते हैं वो कहते हैं कि हम नहीं कर पाएंगे, मेरे से नहीं हो पाएगा। जैसे हम अगर यूपीएससी का एग्जाम्पल ले तो लोग कहते हैं कि अगर मेरा कॉलेज चल रहा है तो यूपीएससी की मैं पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा, कि मुझे कॉलेज में अच्छे अंक लाना है। तो कैसे उन्होंने बैलेंस किया स्टडी लाइफ को और अपना खेलने कूदने वाले लाइफ को?
एक बात हम आपको बोले कि अपने के साथ सच करना चाहिए आदमी को।
जी जी।
अगर हम खेल रहे हैं तो हम हंड्रेड परसेंट उस मुकाम में जाएं, उस डीप नॉलेज में जाएं, उस खेल में जाएं।
हम्म।
अगर हम ईमानदारी से सच में अगर उसको कर रहे हैं, एक घंटा काफ़ी है खेलना। ईमानदारी से, बशर्ते कि अच्छा गाइडेंस रहे,
जी।
अच्छा टेक्निक मालूम रहे, वो कर लेगा। एक ही घंटा अगर सुबह करेगा, इसका काम क्या था, स्कूल खुलता था साढ़े सात बजे, लोयला स्कूल, पाँच बजे उठ करके साढ़े पाँच से साढ़े छः ये खेल लेता था।
जी।
और उसके बाद मुंह कान धो करके सब फ्रेश व्रेश करके फिर स्कूल। शाम को भी वही आया स्कूल से, है ना, खाना पीना खाया, सब चीज़ करके अपना खेला, और खेलने के बाद फिर उधर से आया अपना फिर पढ़ने के लिए बैठ गया। तो इस तरह का अगर हम किसी चीज़ के प्रति ईमानदारी बरतते हैं तो आगे का रास्ता स्वयं खुलता चल जाता है।
बहुत बड़ी बात आपने कही। ये सबके लिए होता है कि अगर आप लोग कहते हैं कि मैं प्रायोरिटी अगर नहीं दूंगा एक चीज़ को तो मेरा नहीं निकल पाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको कैसे उसे बैलेंस करके चलना है और कैसे। आईपीएल में kumar kushagra जी पे 20 लाख बेस प्राइस रखा गया था, लेकिन वो जाते जाते 7 करोड़ तक चला गया, 7 करोड़ 20 लाख पे। तो उस पर आपको, आपको पता था कि होगा उनका बेस प्राइस कि, लेकिन आपको पता सिलेक्शन होगा, लेकिन इतने बड़े अमाउंट में सिलेक्शन हुआ, तो उसका एक्सपीरियंस कैसा आप बताना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को?
ये तो हम आश्वस्त है कि जैसा वो परिश्रम किया था आज जैसा जैसा मुकाम हासिल किया है, वर्ल्ड कप हासिल किया है, किसी का रिकॉर्ड ब्रेक किया है, हैं, इंडिया का, इंडिया में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला खिलाड़ी है, तो हमको तो उम्मीद अब उससे ज़्यादा था।
जी। आपकी उम्मीद तो रहेगी यार, उनका परिश्रम से तो सात करोड़ कुछ नहीं होगा, परिश्रम हमेशा ज़्यादा रहता है।
हम्म।
सक्सेस में ये तोल नहीं सकता, कंपनसेट कभी नहीं कर सकता है सात करोड़ उनका मेहनत से।
हम्म।
और इस पे क्या है, जैसे jamshedpur में और भी लोग खेलना चाहते हैं, बहुत लोगों का सपना है कि अभी भी क्रिकेट पर, अभी देखिए इनका आ गया उन्नीस साल में, तो लोगों का अभी बहुत लोग में जुनून आ गया होगा कि मैं भी तो अभी इक्कीस साल का हूँ, सोलह साल का हूँ, मैं भी तो बन सकता हूँ। उनके घर में भी अब तक बात हो रहा होगा कि मैं मुझे भी बनना चाहिए, क्योंकि अब तो उन्नीस साल के बच्चे jamshedpur से निकल रहे हैं, तो मैं भी निकल ही सकता हूँ। तो उनके लिए क्या मैसेज है कि अभी स्टार्ट करते हो तो कैसे स्टार्ट करना चाहिए?
हम्म। अब तो हम बोले कि बॉब बुलमर के किताब में जो लिखा हुआ है, अगर पढ़िएगा है ना, तो उसमें उसका किताब है आर्ट्स एंड साइंस, है ना, किताब का नाम है, उसमें दिया हुआ है छः से सात साल की उम्र में शुरू करना है।
जी।
बॉडी उस वक्त जो है उसी टाइप से एडजस्ट कर सकता है, और नहीं तो थोड़ा सा एक दो साल भी होगा ना, आपका मांसपेशी जकड़ जाएगा और वो फिर काम करना माने उतना इफेक्टिव नहीं होगा। अगर करना होगा तो बहुत परिश्रम करना पड़ेगा।
जी।
और हाँ, यहाँ के बच्चे के लिए हमारा यही है कहना है कि पढ़ाई छोड़े नहीं
जी।
और खेल भूले नहीं।
चलिए हम और भी इनकी मम्मी माता जी से बात करने की कोशिश करेंगे, अगर वो चाहें तो बातचीत करेंगे। तो चलिए पहले तो सर आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि इतना बड़ा हासिल, और हम चाहेंगे कि jamshedpur के लड़कों और आपका, आप खासकर आपके बेटा, आपको ज़्यादा खुशी होगी इंडियन टीम के लिए खेले। और उनका सपना था, आर्टिकल्स मैंने पढ़ा तो पता चला कि उनका सपना है इंडियन क्रिकेट टीम का कैप्टन बनने का, जो आपका जरूर होगा कि आपने इतने सारे किताब पढ़ा और आपने जो टेक्निक बताया है वो शायद ही किसी jamshedpur में किसी कोच या कोई भी खिलाड़ी को इतने टेक्निक पता होंगे जिन्होंने बस किताब से पढ़ा है। कुशाग्र जी की मम्मी जी से बातचीत करते हैं कि इतना बड़ा मुकाम हासिल करना उन्हें कैसा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है, गर्व महसूस हो रहा है कि मेरा बेटा का सिलेक्शन आईपीएल में हो गया है। वो बचपन से इतना मेहनत किया है, उसका फल आज उसको मिला है। ये उसका पहला मुकाम था, आगे वो और आगे अच्छा करेगा और झारखंड का नाम रोशन, देश का नाम रोशन करे और पूरे परिवार का नाम रोशन करे।
तो चलिए मैं आयुष्मान कृष्ण mashal news के वीडियो से लेता हूँ विदा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए mashal news के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे सारे सोशल मीडिया को फॉलो करें। तो चलिए मैं लेता हूँ विदा, शुक्रिया। कुछ।